आज हम समझेंगे कि postmortem Se Kaise Pata Chalta Hai Ki murder हुआ है या suicide हुआ है। पूरा क्लियर बताएंगे, ध्यान से सुनते जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो बनेगी, ध्यान से सुनना। अगर मैं बात करूं बेटा लीवर की, ठीक है, तो सबसे पहले लीवर कब खराब होता है? जब आप ज्यादा शराब पीते हैं। क्या होता है? शराब ज्यादा पीने की वजह से क्या होगा? खराब हो जाएगा। कौन? लीवर, क्योंकि शराब में क्या होता है? जहर होता है। अब जैसे मान लो किसी इंसान को जहर पिला दिया जाए, क्या पिलाया जाए? जहर पिलाया जाए। अगर वो जहर पिलाएंगे ना तो कैसे पता चलता है कि ये मरा कैसे है, इंसान मरा कैसे है? तो सबसे पहले क्या किया जाता है कि उसका जो लीवर होता है ना, राइट साइड लीवर होता है, लीवर को निकाल कर और पोस्टमार्टम किया जाता है, उसको चीर कर अंदर देखा जाता है कि उसके अंदर जहर है या नहीं, ठीक है। लीवर को निकाल के उसके अंदर ट्रांस, पोस्टमार्टम करने के बाद उसमें चेक किया जाता है कि अगर जहर लीवर में है तो इसका मतलब उसको जहर देकर मारा गया है, ठीक है, या वो खुद जहर खा के मरा है। समझ सकते हैं? पहला पॉइंट कि अगर कोई जहर खा के मरा है तो समझ में आ जाएगा, ठीक, कंफर्म है, ठीक। दूसरा चीज, मान लो बेटा कि अगर मान लो कि अगर उसको डुबो को मार, डुबो कर मारा गया है, डुबा कर, ठीक है, तो क्या होगा? अगर उसको मान लो पानी में डुबो कर मार दिया जाए तो क्या दिक्कत है? अगर वो खुद डूब कर मर रहा है तो क्या दिक्कत है? या मरने के बाद उसको डुबोया जा रहा है तो क्या दिक्कत है? ध्यान से सुनना। अगर इंसान को जिंदा पानी में डुबोएंगे तो उसके लंग्स के अंदर क्या प्रेजेंट हो जाएगा? लंग्स के अंदर पानी जाएगा ना। अब उस पानी में एक सूक्ष्म टाइप के बहुत ही स्मॉलेस्ट बैक्टीरिया होते हैं जिसका नाम है डाइ-, डाइटम्स, जो कहां पे प्रेजेंट हो जाएंगे? लंग्स के अंदर। अगर वो इंसान को जिंदा मार रहे हैं तो उसके लंग्स के अंदर क्या प्रेजेंट हो जाएगा? डाइटम्स। तो उसके लंग्स के अंदर अगर डाइटम्स मिल गया तो इसका मतलब उसको डुबो कर मारा गया। लेकिन मरने के बाद अगर डुबो दिया जाए तो भाई लंग्स के अंदर तो वाटर जाएगा नहीं। क्यों? क्योंकि अगर वो मर गया है तो उसके गले के नीचे तो वाटर आएगा नहीं। अब गले के नीचे वाटर आएगा नहीं तो क्या होगा? डाइटम्स क्या लंग्स में जाएगा? नहीं जाएगा ना। तो इसका मतलब क्या है कि उसको मारने के बाद पानी में डुबोया गया है, आ जाएगा। अगर इंसान को जिंदा पानी में डुबोएँगे तो उसके लंग्स में वाटर आएगा और वाटर में प्रेजेंट होते हैं डाइटम्स, जिससे पता चल जाएगा कि उसके लंग्स में डाइटम्स होने की वजह से कि उसकी डेथ डुबोकर हुई है, पानी में डुबो के। लेकिन मर जाने के बाद अगर पानी में डुबोते हैं तो क्या दिक्कत आएगी कि उसके लंग्स के अंदर डाइटम्स ही नहीं आएँगे। आ गया समझ में? ठीक है, अगला पॉइंट, मान लो किसी इंसान का गला घोंट कर मार दिया जाए। अब जब गला घोंटेंगे, ध्यान से देखना, ये है गला। अब जब इसको गले पे दबाएगा कोई तो क्या होगा, इस गले पे कैसा शेप का स्ट्रक्चर बनेगा? ओ शेप स्ट्रक्चर बनेगा। कब? जब गला घोट कर मारा हो, घोंट कर। जब गला घोंट कर मारा जाए तो कौन सा शेप का स्ट्रक्चर बनेगा? ओ शेप का। कंफर्म? देखो, अगर किसी का गला घोंट दिया जाए, दबा के मार दिया जाए, तो उसके गले पे ओ शेप स्ट्रक्चर बनेगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूँ गले में वी शेप स्ट्रक्चर बन रहा है तो इसका मतलब कि उसको वो क्या किया है, आत्महत्या किया है, आत्महत्या। अब कैसे भाई? जैसे मान लो कि उसने फांसी लगाया तो क्या होगा कि फांसी जब लगाया तो रस्सी जो होगी ना, ऐसे वी शेप स्ट्रक्चर, क्योंकि उठा रहेगा ना, रस्सी ऊपर से उठी रहेगी, तो कैसा स्ट्रक्चर बनाएगा, वी शेप स्ट्रक्चर बनाएगा। तो उससे पता चलता है कि वो आत्महत्या किया है। अगर वी शेप स्ट्रक्चर बना है तो आत्महत्या है, अगर ओ शेप स्ट्रक्चर बना है तो गला घोंट कर मारा गया है। आ गया समझ में? कंफर्म? ठीक है। अगला पॉइंट, अगर मान लो किसी को जलाकर, जलाकर मार दिया जाए, ठीक है, किसी को जलाकर मार दिया जाए तो क्या होगा? देखो, जब किसी को कोई जलाएगा ना, तो पहला पॉइंट कि उसको जलाएगा तो इंसान क्या करेगा, भागेगा। जब वो दौड़ेगा, भागेगा, जब वो जल रहा है तो भागेगा ना, तो उसके पैर का जो तालू होगा ना, वो नहीं जला होगा। आ गया समझ में? कि अगर उसको जिंदा जलाया जा रहा है तो इंसान दौड़ेगा, भागेगा, तो उससे क्या होगा कि उसके जो पैर का तालू है वो नहीं जला होगा, जिसकी वजह से पता चलता है कि उसको जला के मारा गया है। आ गया समझ में? ठीक है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करिएगा। हाँ, कॉन्सेप्ट मत भूलिएगा। अगर कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा।